हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? आई होप कि आप सब बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से आपके अपने चैनल Rekha's Beauty World में। तो दोस्तों मैं आपको इस चैनल पर करा रही हूँ फुल प्रोफेशनल ब्यूटिशियन का कोर्स। तो उसी में मैं आपको एक टॉपिक करा रही थी स्किन डिसऑर्डर। हम स्किन डिसऑर्डर्स की थ्योरी कर रहे थे, उसमें मैंने आपको लास्ट फाइव वीडियोस में दे चुकी हूँ। उन सभी वीडियोस का लिंक है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, वो वीडियोस भी आप जरूर देखिएगा। मैंने उस उन वीडियोस में बताया है स्किन डिसऑर्डर्स के बारे में कि हमारे स्किन पर जो स्किन की प्रॉब्लम्स होती है, हमारे स्किन पर जो स्किन की समस्याएं हो जाती हैं वो कौन कौन सी होती हैं, क्या क्या रीजंस होते हैं उनके, किस किन कारणों की वजह से वो सारी स्किन प्रॉब्लम्स हमें होती हैं। क्योंकि स्किन की जो भी समस्याएं होती हैं उनके बारे में हमें अच्छे से नॉलेज होनी चाहिए ताकि हम उनके कारणों को जान सके और उनका ट्रीटमेंट हमें पता हो, तभी हम क्लाइंट को एक इफेक्टिव बेस्ट रिजल्ट दे पाएंगे, है ना। ताकि जब हमें नॉलेज होगी इन सारे डिसीजेस के बारे में, डिसऑर्डर्स के बारे में, तो हम उनको रिकॉग्नाइज कर पाएंगे और बेहतर ट्रीटमेंट दे पाएंगे। तो उसी में मैंने लास्ट वीडियो में आपको एक्ने स्टार्ट कराया था कि what is acne, acne क्या होता है, एक्ने के बारे में बताया था। तो आज के वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ Types of acne, acne कितने प्रकार के होते हैं, ये आज के वीडियो में मैं आपको इन डिटेल बताऊंगी। तो वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा बिना स्किप किए, ताकि आपके सारे डाउट्स अच्छे से क्लियर हो जाएं। तो चलिए बिना वेस्टिंग टाइम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों Types of acne, acne जिसे हम कॉमन लैंग्वेज में सामान्य भाषा में पिंपल भी कहते हैं। तो जो हमारे एक्ने होते हैं, Types of acne, acne के प्रकार, एक्ने हमारा दो तरह का एक्ने होता है। एक होता है नॉन इन्फ्लेमेटरी एक्ने और दूसरा होता है इन्फ्लेमेटरी एक्ने। ठीक है, तो एक्ने हमारे दो तरह के होते हैं, टू Types of acne होते हैं, non inflammatory acne and inflammatory acne. जो नॉन इन्फ्लेमेटरी एक्ने होता है मतलब जहां पर आपको एक्ने हुआ है स्किन पर, वहां पर आपको किसी भी तरह की कोई रेडनेस नहीं है, ना ही वहां पर किसी भी तरह की कोई सूजन सूजन है, स्वेलिंग भी नहीं है, ना तो रेडनेस है और ना ही स्वेलिंग है, तो वो आपका नॉन इन्फ्लेमेटरी एक्ने है। ठीक है, क्लियर हुआ। और इन्फ्लेमेटरी एक्ने वो एक्ने होता है कि जहां पर आपको एक्ने हुआ है उस जगह पर आपको रेडनेस हो जाती है, स्वेलिंग आ जाती है, मतलब ये साइन होते हैं इन्फ्लेमेशन के, मतलब कि वहां पर इन्फ्लेमेशन स्टार्ट हो गया है। जब आपको रेडनेस आ जाएगी उस जगह पर स्किन पर और स्वेलिंग हो जाएगी तो वो हमारा इन्फ्लेमेटरी एक्ने होगा। ठीक है, तो इस तरह से एक्ने के टू टाइप्स होते हैं, non inflammatory acne and inflammatory acne. Non inflammatory acne वो जहां पर रेडनेस नहीं है, सूजन नहीं है किसी तरह की, तो वो हमारा नॉन इन्फ्लेमेटरी है। एंड जहां पर हमारी रेडनेस है, सूजन है, स्वेलिंग आ गई है, तो वो हमारा इन्फ्लेमेटरी एक्ने है। क्लियर। उसके बाद हम सबसे पहले बात करते हैं कि नॉन इन्फ्लेमेटरी एक्ने में हमारे कौन से एक्ने आते हैं। ठीक है दोस्तों, सबसे पहले हम बात करते हैं नॉन इन्फ्लेमेटरी एक्ने पिंपल के बारे में कि नॉन इन्फ्लेमेटरी एक्ने में हमारे कौन से एक्ने आते हैं। ठीक है, तो नॉन इन्फ्लेमेटरी एक्ने हमारा टू Types of acne होता है, पिंपल होता है। फर्स्ट होता है क्लोज कॉमेडोन, जिसे हम व्हाइट हेड भी कहते हैं, व्हाइट हेड।
एंड सेकेंड होता है ओपन कॉमेडोन, जिसे हम ब्लैक हेड भी कहते हैं। यानी कि नॉन इन्फ्लेमेटरी में हमारे टू टाइप्स ऑफ पिंपल होते हैं, क्लोज कॉमेडोन, व्हाइट हेड जिसे हम कहते हैं, ओपन कॉमेडोन, ब्लैक हेड जिसे हम कहते हैं। ठीक है, तो सबसे नॉन इन्फ्लेमेटरी एक्ने को मैं आपको इस पिक्चर के थ्रू समझाती हूँ तो आपको ज्यादा अच्छे से क्लियर होगा। ठीक है, तो दो तरह के हमारे नॉन इन्फ्लेमेटरी एक्ने है, ओपन कॉमेडोन और क्लोज कॉमेडोन। ठीक है, तो पहले तो हम कॉमेडोन को समझते हैं कि एक्चुअल में कॉमेडोन क्या होता है। ठीक है, तो मैंने कि जैसे मैंने जैसा कि आपको एक्ने वाले वीडियो में भी बताया था कि जो हमारी स्किन होती है वो तीन लेयर से मिलकर बनी हुई होती है। जो सबसे ऊपर वाली लेयर होती है वो होती है हमारी एपिडर्मिस लेयर, नीचे सेंटर में होती है हमारी डर्मिस लेयर एंड सबसे नीचे होती है हमारी हाइपोडर्मिस लेयर। ठीक है, ये हमारी स्किन की लेयर्स होती हैं। जो सेंटर वाली लेयर्स होती है डर्मिस लेयर, उसमें हमारा ये प्रेजेंट होता है हेयर फॉलिकल, जो कि हमारे ऊपर पोर्स के साथ कनेक्टेड होता है। हमारे जो स्किन के पोर्स होते हैं, स्किन पे जो छोटे छोटे रोम छिद्र होते हैं, वो हमारे इस हेयर फॉलिकल के साथ कनेक्ट होते हैं और इस हेयर फॉलिकल के साथ ही कनेक्टेड होता है हमारा सिबेशियस ग्लैंड। ये हमारा होता है सिबेशियस ग्लैंड, सिबेशियस ग्लैंड जिसे कि हम ऑयल ग्लैंड भी कहते हैं। ठीक है, ऑयल ग्लैंड क्यों कहते हैं, क्या काम होता है सिबेशियस ग्लैंड का, मैंने आपको बताया था, मैं फिर से एक बार आपको बता देती हूँ कि जो सिबेशियस ग्लैंड का काम होता है वो होता है कि ये जो सिबेशियस ग्लैंड होते हैं वो एक तरह का सीबम सिक्रेशन का काम करते हैं, मतलब सीबम बनाने का काम करते हैं। सीबम क्या होता है? सीबम एक तरह का ऑयली सब्सटेंस होता है, एक तरह का ऑयल होता है जो कि हमारी स्किन को सॉफ्ट, स्मूथ, सपल बनाने का काम करता है, हमारी स्किन को लुब्रिकेट करता है। ठीक है, हमारी स्किन को ड्राइनेस से बचाता है, हमारी स्किन नेचुरल तरी, नेचुरल तरीके से खुद से अपनी स्किन को खुद से खुद को मॉइस्चराइज रखने का काम करती है नेचुरल तरीके से, जो कि सिबेशियस ग्लैंड का काम होता है। ठीक है, तो सिबेशियस ग्लैंड एक तरह का ऑयल बनाने का काम करते हैं। ठीक है, अब ये सिबेशियस ग्लैंड हमारे हेयर फॉलिकल के साथ कनेक्ट होता है और हेयर फॉलिकल हमारा जो है स्किन के पोर्स के साथ कनेक्टेड होता है। बट दोस्तों हार्मोन लेवल्स जब हमारे चेंज हो रहे होते हैं, हार्मोन्स लेवल में बदलाव आने के कारण या फिर अदर रीजंस की वजह से जब हमारे ये जो सिबेशियस ग्लैंड होते हैं ये ओवर एक्टिव हो जाते हैं, मतलब बहुत ज्यादा मात्रा में ऑयल बनाने लग जाते हैं, जितना अमाउंट ऑफ ऑयल हमें नहीं चाहिए, एक्सेस अमाउंट ऑफ ऑयल यहाँ पर ये प्रोड्यूस करने लग जाते हैं हमारे सिबेशियस ग्लैंड। ठीक है, अब जो सिबेशियस ग्लैंड ऑयल बना रहे हैं वो ऑयल कहाँ से बाहर जाता है? इस पोर्स के थ्रू हमारे स्किन के सरफेस पे बाहर जाता है। ठीक है, लेकिन जब ये बहुत ज्यादा मात्रा में हमारा ऑयल बनने लग जाता है तो यहाँ पर स्किन का पोर्स तो हमारा छोटा सा है, है ना, उतना ऑयल तो बाहर जा ही नहीं पाएगा। एक इतना ज्यादा यहाँ पे ऑयल का प्रोडक्शन हो रहा है और पोर तो बहुत छोटा सा है, तो धीरे धीरे वो बाहर जाएगा, एक बार में इतना सारा ऑयल बाहर जा ही नहीं पाएगा। और ऑयल के साथ क्या है, वहां पर डेड स्किन सेल्स भी हैं, तो क्या होता है कि जो एक्सेस अमाउंट ऑफ ऑयल होता है और डेड सेल्स होते हैं वो यहाँ पर धीरे धीरे इकट्ठा होने लग जाते हैं। ठीक है, और डेड सेल्स और जो हमारा ऑयल है, एक्सेस ऑयल है, वो दोनों मिलकर एक क्लॉग्ड फॉर्मेशन करते हैं, जो कि पोर की ओपनिंग को, जो हमारा पोर ओपन होता है ना, उसकी ओपनिंग को वो बंद कर देते हैं। ठीक है, तो इसे हम बोलते हैं कॉमेडोन। ठीक है, जब हमारे एक्सेस ऑयल और डेड सेल्स मिलकर दोनों यहाँ पर हमारे पोर्स की जो ओपनिंग है उसे हम बंद कर देते हैं, वो पोर की ओपनिंग बंद हो जाती है, तो उसको हम बोलते हैं कॉमेडोन। ठीक है, जब ये कॉमेडोन हमारी स्किन के सरफेस से ऊपर होता है, मतलब स्किन के सरफेस ने उसे कवर नहीं किया होता है, वो ओपन होता है ऊपर की सतह पर, तो वो हमारा होता है ओपन कॉमेडोन यानी कि ब्लैक हेड। ठीक है, अब वो ब्लैक क्यों बन जाता है? क्योंकि वो स्किन के सरफेस के ऊपर है और वो एयर के कांटेक्ट में आता है, और जब वो हवा एयर के कांटेक्ट में आता है तो वो ऑक्सीडाइज हो जाता है। ऑक्सीडाइज होने की वजह से जो उसका कलर है वो ब्लैक हो जाता है। ठीक है, इस तरीके से हमारा ओपन कॉमेडोन बनता है। I hope कि आपको क्लियर हुआ होगा। ये है हमारा ओपन कॉमेडोन। ठीक है, सेम हमारा होता है क्लोज कॉमेडोन। क्लोज कॉमेडोन भी हमारा इसी तरह से बन रहा है कि हमारा सिबेशियस ग्लैंड जो है वो ओवर एक्टिव हो जाते हैं, बहुत ज्यादा मात्रा में जो है ऑयल बनाने लग जाते हैं, बहुत ज्यादा एक्सेस ऑयल वहां पर बनने लग जाता है, और एक्सेस ऑयल और डेड सेल दोनों मिलकर एक क्लॉग फॉर्मेशन करते हैं और हमारे पोर की ओपनिंग को बंद कर देते हैं। लेकिन जो ये पोर की ओपनिंग को बंद किया है, यहाँ पर जो क्लॉग फॉर्मेशन हुई है वो हमारी स्किन के सरफेस के अंदर ही रहती है, नीचे ही रहती है, मतलब स्किन के सरफेस के ऊपर नहीं जा पाती। स्किन का जो सरफेस होता है वो उसको कवर करके रखता है। ठीक है, स्किन से बाहर नहीं है, ये स्किन की सतह के अंदर रहता है। स्किन की सतह के अंदर रहता है तो क्या होता है, वहां पर वो एयर के कांटेक्ट में नहीं आ पाता, हवा के कांटेक्ट में नहीं आ पाता, जिसकी वजह से वो ऑक्सीडाइज नहीं हो पाता। जब ऑक्सीडाइज नहीं हो पाता तो इसका जो कलर है वो व्हाइट रह जाता है। इसकी वजह से हम इसे बोलते हैं क्लोज कॉमेडोन, क्योंकि ये स्किन के अंदर है, स्किन की सतह ने उसको ऊपर से कवर किया हुआ है। और ये क्या है, स्किन ओपन कॉमेडोन क्या है, ये स्किन के सरफेस के ऊपर आ जाता है, जिसकी वजह से एयर के कांटेक्ट में आने के कारण ये ऑक्सीडाइज हो जाता है, तो ये ब्लैक हो जाता है। और ये स्किन की सतह के नीचे रहता है, क्लोज कॉमेडोन स्किन की सतह के ऊपर नहीं आ पाता और एयर के कांटेक्ट में, हवा के कांटेक्ट में नहीं आ पाता, तो ऑक्सीडाइज नहीं होता है, जिसकी वजह से इसका जो कलर है वो व्हाइट ही रह जाता है। ठीक है, तो ये है हमारा open comedone and close comedone. I hope कि आपको क्लियर होगा होगा कि कॉमेडोन क्या होता है, किस तरीके से कॉमेडोन बनता है और ओपन कॉमेडोन क्या है, क्लोज कॉमेडोन क्या है। ओपन कॉमेडोन जिसे हम ब्लैक हेड भी कहते हैं और क्लोज कॉमेडोन जिसे हम व्हाइट हेड भी कहते हैं। दोस्तों ये दोनों जो कंडीशन है open comedone and close comedone, इन दोनों को हम बहुत इजीली ट्रीट कर सकते हैं। ये कोई बहुत ज्यादा सीवियर गंभीर समस्या नहीं है एक्ने की, इन दोनों को इजीली ट्रीट किया जा सकता है। बट अगर जब आप इनको ट्रीट नहीं करते हैं, अपने फेस पर ओपन एंड क्लोज कॉमेडोन आपके फेस पर बने रहते हैं, तो आगे जाके धीरे धीरे जब आप इन पर ध्यान नहीं देते हैं, इनको ट्रीट करने की कोशिश नहीं करते हैं, तो आगे जाकर ये आगे के स्टेजेस में कन्वर्ट होते चले जाते हैं, तो फिर आगे ये बहुत ज्यादा सीवियर कंडीशन बन सकती है एक्ने की। तो जब ओपन एंड क्लोज कॉमेडोन है तभी हमें उन्हें ट्रीट करने कर लेना चाहिए, ताकि हम उनको आगे के स्टेजेस में वो कन्वर्ट ना हो पाए और हम आगे एक्ने की आगे के स्टेजेस से बच जाएं। ठीक है, तो चलिए आगे देखते हैं हम इन्फ्लेमेटरी एक्ने। तो दोस्तों नेक्स्ट है हमारा इन्फ्लेमेटरी एक्ने। इन्फ्लेमेटरी एक्ने में हमारे कौन कौन से एक्ने आते हैं?
सबसे पहले होता है हमारा पेप्यूल्स, ठीक है, पेप्यूल हमारा इन्फ्लेमेटरी एक्ने है। दूसरा है हमारा सेकंड पस्ट्यूल, थर्ड है हमारा नोड्यूल एंड फोर्थ है हमारा सिस्ट। तो ये फोर टाइप्स ऑफ जो एक्ने होते हैं वो हमारे इन्फ्लेमेटरी एक्ने में आते हैं, इन्फ्लेमेटरी एक्ने, ठीक है। नॉन इन्फ्लेमेटरी में हमने टू टाइप्स ऑफ एक्ने देखे थे, close comedone and open comedone. And inflammatory acne में हमारे ये फोर टाइप्स ऑफ एक्ने आते हैं, papule, pustule, nodule and cyst. तो सबसे पहले हम बात करते हैं पेप्यूल्स की। तो दोस्तों इन्फ्लेमेटरी एक्ने में हमारे एक्ने का सबसे पहला टाइप है पेप्यूल्स। पेप्यूल्स जो होते हैं आपकी स्किन पर छोटे-छोटे बम्प होते हैं, छोटे-छोटे उभरे हुए दाने होते हैं जिनमें आपको थोड़ा सा पेन भी हो सकता है, बहुत ज्यादा पेन नहीं होता लेकिन हाँ उनमें पेन होता है। और रेड कलर में आपको दिखते हैं, ये रेड या लाइटिश पिंक कलर में भी हो सकते हैं, जो कि ये इंडिकेट करते हैं, ये संकेत देते हैं कि आपका जो हेयर फॉलिकल है वहां पर इन्फ्लेमेशन एंड इन्फेक्शन फैलना स्टार्ट हो गया है। जो हमारा कॉमेडोन था, open comedone and close comedone, वहां पर क्या था, किसी तरह का कोई भी इन्फ्लेमेशन या इन्फेक्शन नहीं था। लेकिन अब वो नेक्स्ट स्टेज में चला जाता है, पेप्यूल्स की स्टेज में चला जाता है, तो वहां पर क्या हो जाता है, इन्फ्लेमेशन स्टार्ट होना हो जाता है, इन्फेक्शन फैलना स्टार्ट हो जाता है। वो क्यों हो जाता है वो मैं आपको बताती हूँ इस पिक्चर के थ्रू। तो दोस्तों ये है हमारा पेप्यूल जो कि एक्ने की सेकेंड स्टेज है। कॉमेडोन एक्ने की फर्स्ट स्टेज है। जब हम एक्ने या पिंपल को उसकी फर्स्ट स्टेज में ही ट्रीट नहीं करते हैं, उसका कोई ट्रीटमेंट नहीं लेते हैं, तो उसी कंडीशन में जब वो बना रहता है तो धीरे धीरे वो आगे की स्टेज में बढ़ जाता है, जहाँ पर वो पेप्यूल में कन्वर्ट हो जाता है। ठीक है, जब वो पेप्यूल में कन्वर्ट हो जाता है तो वहाँ पर स्टार्ट हो जाती है इन्फ्लेमेशन, यानी कि वहाँ पर आपको रेडनेस आने स्टार्ट हो जाती है, स्वेलिंग आने स्टार्ट हो जाती है। वो क्यों होती है, ये हमारा हेयर फॉलिकल है, आप देख सकते हैं, और ये हमारा सिबेशियस ग्लैंड, यहाँ से लगातार ऑयल का सिक्रीशन हो रहा है और लगातार ऑयल बन रहा है, लेकिन हमारा पोर क्या है, क्लॉग्ड है, पोर हमारा बंद है, वहां से कुछ भी बाहर नहीं निकल पा रहा। तो जो ऑयल है और डेड सेल्स है वो वहां पर जमा हो रहे हैं। यहीं पर एक प्रेजेंट होता है हमारा बैक्टीरिया, जिसे हम पी एक्ने कहते हैं, प्रोपिनियम बैक्टीरियम। ये एक बैक्टीरिया होता है जो कि यहाँ पर पहले से ही प्रेजेंट होता है, लेकिन पहले ये एक्टिव नहीं होता। लेकिन जब हमारा यहाँ पर डेड स्किन सेल्स और जो हमारा ऑयल है वो वहाँ पर दोनों जमा होता है, तो जो ऑयल और डेड सेल्स का मिक्सचर है वो इस जो पी एक्ने है वो उसका भोजन है, उसका खाना है। जब उसको उसका खाना मिल जाता है तो वो एक्टिव हो जाता है। ठीक है, एक्टिव हो जाता है तो क्या करता है, वो अपने बैक्टीरिया को मल्टीप्लाई करता है, जैसे कि वहाँ पर बैक्टीरिया की जो ग्रोथ होती है वो बढ़ने लग जाती है, ग्रोथ, बैक्टीरिया की ग्रोथ बढ़ने लग जाती है, तो वहाँ पर स्वेलिंग आना स्टार्ट हो जाती है, रेडनेस आना स्टार्ट हो जाती है। इस तरीके से वहाँ पर इन्फ्लेमेशन स्टार्ट हो जाता है, जिसकी वजह से ये हमारा पेप्यूल में कन्वर्ट हो जाता है हमारा जो कॉमेडोन था। किसकी वजह से, ये पी एक्ने की वजह से, क्योंकि जो पी एक्ने है वो एक्टिव हो गया। वो क्यों एक्टिव हो गया, क्योंकि उसको वहाँ पर उसका खाना मिल रहा है, क्योंकि जो डेड और डेड स्किन सेल्स और ऑयल का जो मिक्सचर है वो पी एक्ने का फूड है, उसका खाना है। जब उसको उसका खाना मिल रहा है तो वो एक्टिव तो हो गई।
और वह बहुत ज़्यादा वहाँ पर अपने बैक्टीरिया को मल्टीप्लाई करता है, उसकी बैक्टीरिया की ग्रोथ को बढ़ा देता है, जिसकी वजह से बहुत ज़्यादा इन्फ्लेमेशन स्टार्ट हो जाती है। तो दोस्तों पेप्यूल को भी हम ट्रीट कर सकते हैं, कॉमेडोन का ट्रीटमेंट भी कर सकते हैं और पेप्यूल को भी ठीक किया जा सकता है। ठीक, तो इस तरीके से हमारा जो कॉमेडोन था वो पेप्यूल में कन्वर्ट हो जाता है। पेप्यूल हमारे एक्ने की सेकेंड स्टेज है। तो दोस्तों इस तरह के दाने आपको स्किन पर दिखते हैं जिनमें रेडनेस होती है और उसकी सराउंडिंग स्किन जो होती है वहाँ पर भी रेडनेस होती है, हल्की स्वेलिंग होती है। तो इस तरह के जो एक्ने होते हैं वो पेप्यूल्स एक्ने होते हैं। ये पेप्यूल्स एक्ने के कुछ एग्जाम्पल है। तो दोस्तों नेक्स्ट हमारा जो इन्फ्लेमेटरी एक्ने है वो है पस्ट्यूल। पस्ट्यूल एक्ने की थर्ड स्टेज होती है। फर्स्ट स्टेज हमारी comedone, second stage papule and third stage है हमारी पस्ट्यूल। पस्ट्यूल में जो आपका एक्ने का जो दाना होता है स्किन पर, उसमें रेडनेस होती है, स्वेलिंग भी होती है और आपको पेन भी होता है। लेकिन आप इस पस्ट्यूल को बहुत इजीली फाइंड आउट कर सकते हैं, बहुत इजीली आप उसे पहचान सकते हैं कि ये पस्ट्यूल का दाना है, क्योंकि जो पस्ट्यूल होता है उसकी वाइट वाइट टिप होती है, जो उसकी टिप होती है वो वाइट कलर की होती है। जो पेप्यूल था उसमें उस पर कोई भी वाइट कलर की टिप नहीं होती है, क्योंकि वहां पर अभी इन्फ्लेमेशन स्टार्ट होना शुरू हुआ है। लेकिन जब पस्ट्यूल की कंडीशन में वो आ जाता है तो वहां पर एक्ने में आपको व्हाइट टिप नजर आती है, ठीक है। तो दोस्तों एग्जाम्पल के तौर पर हम इस पिक्चर में देख सकते हैं ये जो दाना है ये हमारा पस्ट्यूल एक्ने है, ठीक है। पस्ट्यूल एक्ने में क्या होता है कि रेडनेस भी होती है और जो उसकी टिप होती है उसमें वाइट पस होता है, जिसकी वजह से उसकी जो टिप है वो वाइट कलर की नजर आती है आपको, वो वाइट पस होता है, ठीक है। तो आप जो पस्ट्यूल एक्ने होते हैं उनको भी हम ट्रीट कर सकते हैं, उनका भी हम ट्रीटमेंट कर सकते हैं, इजीली उसको ठीक किया जा सकता है। तो दोस्तों जो पेप्यूल्स होता है वो पस्ट्यूल में कैसे कन्वर्ट हो जाता है, तो इसे अगर मैं आपको बिल्कुल सिंपल लैंग्वेज में समझाऊं तो हमारी बॉडी का एक प्रोटेक्टिव मैकेनिज्म होता है जिसमें हमारी बॉडी खुद से खुद को हील करती है, ठीक है। तो जैसे ही हमारी बॉडी को ये इंडिकेशन मिलता है पेप्यूल की कंडीशन में कि यहाँ पर हेयर फॉलिकल में इन्फेक्शन होना स्टार्ट हो गया, इन्फ्लेमेशन स्टार्ट हो गई है, तो हमारी जो बॉडी है वो अपने कुछ सोल्जर्स को यहाँ पे भेजती है, वाइट ब्लड सेल्स को यहाँ पे भेजती है कि जाओ वहाँ पर देखो क्या कंडीशन है और वहाँ की कंडीशन को ठीक करो, ठीक है। तो जो वाइट ब्लड सेल्स होते हैं वो जो यहाँ पर पी एक्ने की जो ग्रोथ बढ़ रही है, पी एक्ने का जो बैक्टीरिया है उनसे वो वाइट ब्लड सेल्स फाइट करते हैं। तो जो ये टिप पर आप वाइट पस देखते हैं ना, ये हमारे वाइट ब्लड सेल्स होते हैं, इसको आपको नहीं छेड़ना चाहिए। अगर आप इसे नहीं छेड़ते हैं तो वो देखते हो आप धीरे धीरे अपने आप ड्राई अप हो जाता है, अपने आप सूख जाता है। जब वाइट ब्लड सेल्स ये जो पी एक्ने है इनको फाइट करते हैं और इनको मार देते हैं तो वो जो एक्ने है अपने आप ही धीरे धीरे ड्राई अप हो जाता है, सूख जाता है। अगर इसे आप छेड़ देते हो ना तो वो और ज़्यादा टाइम लेता है ठीक होने में। तो दोस्तों जो पस्ट्यूल होता है उसको भी हम इजीली ट्रीट कर सकते हैं एक्ने ट्रीटमेंट्स के थ्रू, जो कि मैं आगे की वीडियोस में आपको बताऊंगी कि क्या क्या एक्ने के ट्रीटमेंट्स होते हैं। तो पस्ट्यूल की जो स्टेज होती है, यहाँ तक की जो स्टेज होती है, आप इसको इजीली ट्रीट कर सकते हैं, अपने क्लाइंट्स को एक्ने का ट्रीटमेंट आप दे सकते हैं और उन्हें एक्ने से छुटकारा दिलवा सकते हैं। बट जब ये पस्ट्यूल की कंडीशन भी बनी रहती है, यहाँ पर भी हम इसको ट्रीट करने की कोशिश नहीं करते हैं और ये धीरे धीरे फैलता जाता है आपकी स्किन पर, तो फिर ये आगे की स्टेज में कन्वर्ट हो जाता है। नेक्स्ट है हमारा इन्फ्लेमेटरी एक्ने में नोड्यूल। नोड्यूल जो होते हैं थोड़े से बड़े दाने होते हैं और सॉलिड होते हैं और बहुत ज्यादा पेनफुल होते हैं। अगर आप उसे टच करोगे ना तो आपको वहां पर फील होगा, कुछ बड़ी सी गांठ टाइप की फील होगी नोड्यूल्स की कंडीशन में, ठीक है। जो नोड्यूल होता है वो आपकी स्किन के सरफेस के नीचे होता है, ऊपर नहीं होता। अभी तक जो पैप्यूल और पस्ट्यूल था वो आपकी स्किन के सरफेस के ऊपर था, जो कि आपको अच्छे से दिखाई दे रहा था, ठीक है। लेकिन जो नोड्यूल होता है वो आपको फील होता है कि यहाँ पर किसी प्रकार का कोई दाना है, सॉलिड सॉलिड वहां पर स्किन हो जाती है। तो जो नोड्यूल होता है वो आपकी स्किन के सरफेस के नीचे होता है, स्किन का जो सरफेस होता है वो आपका उठा हुआ नजर आता है और थोड़ा सा बड़ा दाना होता है ये। एंड दोस्तों नेक्स्ट हमारा इन्फ्लेमेटरी एक्ने में है सिस्ट। सिस्ट जो होता है वो बहुत ज्यादा पेनफुल होता है और ये पस से भरे हुए दाने होते हैं जो कि हमारे स्किन के सरफेस के नीचे होते हैं। नोड्यूल में क्या था, नोड्यूल में आपको एक सॉलिड सी गांठ टाइप की नजर आती है, सॉलिड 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 सा दाना नजर आता है आपको टच करने पर। लेकिन जो सिस्ट होता है वो पस से भरे हुए दाने होते हैं जिनमें बहुत ज्यादा दर्द होता है, पेन होता है, ठीक है। तो जो नोड्यूल एंड सिस्ट है वो एक्ने की जो है फोर्थ स्टेज है। थर्ड स्टेज थी हमारी पस्ट्यूल और नोड्यूल एंड एक्ने, जो नोड्यूल एंड सिस्ट है वो एक्ने की फोर्थ स्टेज है, जो कि बहुत ज्यादा सीवियर कंडीशन हो जाती है, एक्ने की बहुत ज्यादा गंभीर स्थिति हो जाती है, जिसे हमें बिल्कुल भी जिसके साथ छेड़छाड़ नहीं करनी चाहिए, हमें इनको ट्रीट नहीं करना चाहिए। अगर किसी क्लाइंट को आपके नोड्यूल एंड सिस्ट की कंडीशन बनी हुई है, आपको लग रहा है कि जो उनके एक्ने का है वो नोड्यूल और सिस्ट की कंडीशन पे पहुंच गए, तो फिर उन्हें आपको किसी अच्छे डर्मेटोलॉजिस्ट के पास या, या फिर स्किन स्पेशलिस्ट के पास जाने की सलाह देनी चाहिए, डॉक्टर्स के पास जाने की सलाह देनी चाहिए, क्योंकि वो लोग उसे अच्छे से रिकॉग्नाइज करेंगे कि क्या कंडीशन है, किस तरह से उसे ट्रीट करना है, ठीक है। तो आपको इसके साथ बिल्कुल भी छेड़छाड़ नहीं करनी चाहिए। ये इन दोनों ये दोनों ऐसी कंडीशन है जिन्हें हम ट्रीट नहीं कर सकते। पस्ट्यूल तक आप उसको क्लाइंट, पस्ट्यूल की कंडीशन है तो आप क्लाइंट को ट्रीटमेंट दे सकते हैं। तो दोस्तों इस पिक्चर में आप देख सकते हैं कि अगर आपको इस तरह का दाना है जो कि आपकी स्किन के सरफेस के नीचे है और थोड़ा बड़ा है, सॉलिड है, तो ये हमारा नोड्यूल है। ये नोड्यूल का एग्जाम्पल है। इस तरह के दाने हैं अगर तो वो नोड्यूल्स हैं। एंड दोस्तों इस तरीके से अगर आपकी स्किन के सरफेस के नीचे पस से भरे हुए बड़े दाने हैं तो ये हमारा सिस्ट है। नोड्यूल एंड सिस्ट दोनों ही एक्ने की बहुत ज़्यादा सीवियर कंडीशन है। तो दोस्तों ये थे हमारे Types of acne. हमारे एक्ने पिंपल मुहासे कितने प्रकार के होते हैं, कितनी तरह के हमारे एक्ने होते हैं और कौन कौन से उनके स्टेजेस होती हैं, किस स्टेज तक हम एक्ने को ट्रीट कर सकते हैं, कौन से स्टेज पर हमें एक्ने को ट्रीट नहीं करना चाहिए, ये हमने जाना। तो I hope कि आज का वीडियो आपको नॉलेजेबल लगा होगा, आपने बहुत कुछ सीखा होगा। अगर इस वीडियो से आपने कुछ भी सीखा हो आपको वीडियो नॉलेजेबल लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर भी ज़रूर कीजिएगा और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आज का वीडियो आपको कैसा लगा। और अगर आपको कोई डाउट हो तो वो भी मुझे आप ज़रूर पूछिएगा कमेंट बॉक्स में कमेंट करके। तो मेरे प्यारे दोस्तों, अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए, पास ही बने बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पे क्लिक कर लीजिए ताकि आपको मेरे आने वाले सारे वीडियोस का नोटिफिकेशन मिलते रहेंगे और आपका कोई भी वीडियो मिस नहीं होगा। क्योंकि मैं इस चैनल पर आपको करा रही हूँ फुल प्रोफेशनल ब्यूटिशियन का कोर्स। मैंने आपको स्किन, मेकअप एंड तीनों चीज़ों का सिलेबस बताया है, आप चैनल पर जाकर चेकआउट कर सकते हैं। उन सारे टॉपिक्स पे मैं आपको वीडियो देने वाली हूँ थ्योरी एंड डेमो के साथ। तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपका कोई भी वीडियो मिस ना हो। तो चलिए दोस्तों, जल्दी से मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक ख्याल रखिए अपना और अपनों का और यूं ही प्यार बांटते रहिए। Take care, thanks for watching, love you all.